Hello Friends, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। वेल दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक होने वाला है कि आप अपनी Word, Excel और PowerPoint file को पीडीएफ में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो विदाउट Software और विदाउट एनी ऑनलाइन सोर्स को यूज़ किए हुए, ठीक है। तो दोस्तों, आज के इस टॉपिक में बात करने वाला हूँ कि आप अपने Word, Excel और PowerPoint file को बिना किसी Software की मदद से और बिना किसी ऑनलाइन सोर्स को यूज़ किए हुए आप डायरेक्ट अपनी Word, Excel, PowerPoint file को पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में, क्योंकि वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है विशाल और आप देख रहे हो Technical Marg. चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो दोस्तों अब मैं बताने वाला हूं कि आप अपनी Word, Excel या PowerPoint file को बिना ऑनलाइन किसी सोर्स को यूज़ किए हुए या विदाउट किसी Software को यूज़ किए हुए आप अपनी Word, Excel और PowerPoint file को कैसे पीडीएफ में कन्वर्ट करते हो, ठीक है। तो यही समझाने वाला हूँ मैं इस वीडियो में। मैंने Word file open कर ली है। आपको सिंपली क्या करना है, फाइल पे जाना है, सेव एज पे क्लिक करना है, फिर उसके बाद यहाँ पे सेव एज टाइप का ऑप्शन आपको मिलेगा, उस पर क्लिक करना है। फिर इसमें हमको पीडीएफ मिल जाता है, ठीक है। फिर हम इसे अपनी लोकेशन दे देते हैं कहाँ पे हमें सेव करना है। हम डेस्कटॉप पे सेव करते हैं इसको, ठीक है। फिर उसके बाद हम सेव कर देंगे तो ये आपके सामने पीडीएफ फाइल ओपन हो जाएगी। जैसे कि आप देख पा रहे हो हमारी Word file पीडीएफ में कन्वर्ट हो चुकी है। जैसे कि ऊपर देख पा रहे हो आप Word एडोब रीडर आ रहा है, ठीक है। तो हम इसे कट कर देते हैं और इसे भी हम कट कर देते हैं, ठीक है। तो जैसे कि डेस्कटॉप पे शो हो चुका है कि Word की फ़ाइल हमारी पीडीएफ में कन्वर्ट हो चुकी है। अब हम Excel पे आते हैं। इसमें भी सेम प्रोसेस करना होता है। फाइल पे जाओ, सेव एज पे क्लिक करो, फाइल नेम दो और सेव एज टाइप में पीडीएफ पे क्लिक करना है। फिर लोकेशन देनी है, उसके बाद इसे भी सेव कर देना है, ठीक है। तो दोस्तों ये भी देखो हमारा पीडीएफ में कन्वर्ट हो चुका है। Excel की जो फाइल थी वो हमारी पीडीएफ में कन्वर्ट हो चुकी है। तो हम इसे अभी क्लोज़ करते हैं और देखते हैं डेस्कटॉप पे। तो आप देख सकते हैं कि Excel की फ़ाइल आ चुकी है। अब हम PowerPoint पे आते हैं। PowerPoint में भी सेम प्रोसेस करना होता है। फाइल पे जाएंगे, सेव एज पे जाएंगे और ये सेव एज टाइप पे क्लिक करेंगे और इसमें भी हम पीडीएफ का ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और लोकेशन दे देंगे डेस्कटॉप, ठीक है, और सेव कर देंगे। तो ये भी फाइल हमारी आप देख सकते हो कि पीडीएफ में कन्वर्ट हो चुकी है। तो काफ़ी ईजी और काफ़ी सिंपल ट्रिक्स है ये अपने पीडीएफ फाइल को कन्वर्ट करने की, ठीक है। तो दोस्तों ये फीचर्स आपको, ये जो हमारा ऑफिस है Microsoft Office 2010 और 2010 के बाद आपको ये सारे ऑफिस में अवेलेबल मिलेगा ये पीडीएफ वाला ऑप्शन। आप अपनी किसी भी फाइल को पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हो। और दोस्तों 2007 है उसमें आपको ये फीचर्स नहीं मिलता है, इसलिए आप 2010 के बाद जितने भी ऑफिस हैं उसमें आपको ये पीडीएफ वाला फीचर्स मिल जाता है, ठीक है। तो आप इजीली यूज़ कर सकते हो।
तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि आपको ये फीचर 2010 के बाद जितने भी माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस आए हैं उसमें आपको इनबिल्ट मिलता है और ये 2007 में आपको इनबिल्ट नहीं मिलता है। उसके लिए आप एक को एक Plugin Download करना होता है, उसके बाद ये फीचर ऐड हो जाता है। तो दोस्तों आपने देखा कि हम अपने Word, Excel, PowerPoint file को कैसे कितनी आसानी से पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हैं बिना किसी Software के।
तो आई होप कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कीजिए वीडियो आपको कैसी लगी। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। तो मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक ख्याल रखिए अपना और अपनी फैमिली का। Thank you.